चलिए तो इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ कि pm kisan का पैसा मेरा आ गया है और प्रूफ के साथ दिखा रहा हूँ कि मेरा आया है। उसमें आपको क्या क्या करना पड़ेगा, अगर कुछ आपका प्रॉब्लम है तो उसको आप कैसे ठीक कर सकते हैं ये भी मैं बताऊँगा। सारा प्रॉब्लम तो नहीं ठीक कर सकते, लेकिन कुछ प्रॉब्लम है जिसको आप खुद से ठीक कर सकते हैं। जैसे अगर आपका केवाईसी नहीं होगा तो केवाईसी करा सकते हैं, डीबीटी लिंक नहीं होगा तो डीबीटी करा सकते हैं। यही दो चीज़ें कि आप खुद से कर सकते हैं। उसके बाद का अगर कोई प्रॉब्लम है तो उसके लिए आपको वेट करना पड़ेगा कि वो ऊपर से खुद सॉल्व हो जाए, या फिर हेल्प डेस्क में जाके उसका मतलब रिक्वेस्ट करना पड़ेगा, जो कि बहुत लेट से वो लोग सुनते हैं, कभी कभार अगर सुन भी लेते हैं तो। और उसके बाद जो भी है आपका यहाँ से ठीक हो जाएगा। मैं जो बताऊँगा वो टिप्स को फॉलो कीजिएगा तो आपका डेफिनेटली पैसा आने लगेगा, अगर इसी कारण से नहीं आ रहा होगा तो। अब <clears throat> मैं आपको अपना फ़ोन स्क्रीन में ले चलता हूँ। उसके बाद फ़ोन स्क्रीन में मैं प्रूफ दिखाने के बाद आपको फिर से कंप्यूटर स्क्रीन में ले आऊँगा और उसमें आपको बताऊँगा कि कैसे कैसे आप वेबसाइट में जा सकते हैं और इसके नया वेबसाइट में क्या है, कैसा अब ये वेबसाइट डिज़ाइन होकर न्यू हो गया है। तो इसके लिए चलते हैं हम लोग अपने फ़ोन स्क्रीन में।
चलिए तो आ गए हम लोग अपने मोबाइल स्क्रीन में। मैं आपको यहाँ पे दिखाता हूँ कि मेरा आया है कि नहीं। सो उसके बाद आपको यहाँ पे पेटीएम पेमेंट बैंक में क्लिक करना है। पहले मेरा ये बैंक ऑफ इंडिया में था, लेकिन जब मैं आप लोग को सिखा रहा था कि आपका पेटीएम में कैसे डीबीटी लिंक होता है, तो उस टाइम करते टाइम मैंने भी रिक्वेस्ट डाल दिया था मिस्टेक से। तो जब ये मेरा शिफ्ट हो गया पेटीएम पेमेंट बैंक में, अब देख सकते हैं ये जो है दोनों दो दो हज़ार दो दो हज़ार के तीन बार यही है। अभी मैं इसमें से एक को खोल के दिखा देता हूँ आपको। देख सकते हैं यहाँ पे लिखा है pm kisan रांची, जो मिला है मेरे को अपने पेटीएम अकाउंट में। ये दो बार इसमें मिले हैं और दो बार बैंक ऑफ इंडिया में मिले। तो टोटल मतलब जिनका जिनका जितना भी बचा हुआ था, जो किसी कारण बस उनका रुक गया था, तो टोटल जोड़ के इस बार पूरा उनको मिल गया है, तो मुझे भी मिल गया है। तो आपके जितने भी प्रॉब्लम हो आगे के स्टेप में भी बताऊंगा, उसको देख के ठीक कर लीजिएगा। जो ठीक होने लायक है वो ठीक हो जाएंगे। फिर आपको भी जितना बचे हुए हैं वो सारे पैसे से जैसे सबको मिले वैसे आपको भी मिलना शुरू हो जाएंगे और फिर कंटिन्यू रहेगा मिलते।
हैं। ये वेबसाइट अभी कम्प्लीटली रीडिज़ाइन हो गया पहले से। तब आपको यहाँ पे बेनिफिशियरी स्टेटस में जाना है। उसके बाद यहाँ पे मोबाइल नंबर क्लिक करके यहाँ पे अपना मोबाइल नंबर आपको डालना है। उसके बाद जो ये कैप्चा दिख रहा है यहाँ पे, इसको आपको यहाँ डालना है। गेट डाटा पे क्लिक करना है। अब देख सकते हैं ये मेरा है और मुझे अभी एक दो ये मेरा जब ये अकाउंट मोड में पेमेंट होता था तो स्टेट बैंक ऑफ इंडिया में आया था। फिर जब आधार में पेमेंट होने लगा तो ये मेरा बैंक ऑफ इंडिया में आने लगा। और पिछले बार जब मैं आपको पेटीएम वाला के डीबीटी कैसे लिंक करते सिखा रहा था तो उस टाइम मेरा <clears throat> Paytm में हो गया। तो ये जो तीन है वो पेटीएम में आया, जो अभी तक चढ़ा नहीं, कुछ दिन में चढ़ जाएगा। और यहाँ पे ये चीज़ होना बहुत ज़रूरी है, केवाईसी डन। अगर ये नहीं है तो आपको ये करवाना पड़ेगा। मैं और इसमें <clears throat> दिखाता हूँ एक और मेंबर का।
देखिए इसमें केवाईसी तो डन है, लेकिन फिर भी यहाँ पे देखिए स्टॉप डिस्ट्रिक्ट के द्वारा स्टॉप कर गया है। तो ऐसा में आप कुछ नहीं कर सकते, आपको वेट करना पड़ेगा वहाँ से कि कब ये सुधरेगा। और इसमें आपको वेट करना पड़ेगा कब ये सुधरेगा। और इसमें जब आपका ये केवाईसी डन रहे उसके बावजूद भी नहीं आ रहा है, ये केवाईसी डन है, सारा चीज़ ठीक है, यहाँ भी कुछ भी प्रॉब्लम नहीं, उसके बावजूद भी नहीं आ रहा है, तो उसके लिए आपको एक चीज़ और चेक करना है। आपको यहाँ पे आ जाना और आधार वाला वेबसाइट में आपको सर्च करना है। उसके बाद यहाँ पे माई आधार में आपको क्लिक करना है। उसके बाद आपको पेज के नीचे आ जाना है, आपको यहाँ पे आधार सर्विसेज में जाना है। आधार सर्विसेज के बाद में आपको चेक बैंक अकाउंट वाला में जाना है। उसके बाद यहाँ पे आपको आधार नंबर डालना है अपना। उसके बाद यहाँ पे जो आपका कैप्चा दिख रहा है वो डालना है। और सेंड ओटीपी पे क्लिक करना है। उसके बाद जो आपका आधार में सीडेड मतलब आधार में जो नंबर रजिस्टर्ड रहेगा उसमें एक ओटीपी जाएगा, उस ओटीपी को आपको यहाँ पे नीचे में फिल करना है। और सबमिट पे क्लिक करना है। आप देख सकते हैं पिछले बार जब मैंने आपको दिखाया था कि मैंने पेटीएम पेमेंट बैंक में आपको सिखा रहा था उस टाइम मेरा लिंक हो गया था। तो यहाँ पे आपका अकाउंट एक्टिव रहना चाहिए। अगर यहाँ पे अगर आपका अकाउंट एक्टिव नहीं है तो सारा चीज़ होने के बावजूद भी आपको पैसे नहीं मिल पाएंगे। <clears throat> इसलिए आपको अपने नज़दीकी बैंक ब्रांच में जाके आपको आधार कार्ड अपना यहाँ पे सीडेड करा लेना है और उसको चेक कर लेना है। उसके लिए आपके मोबाइल में मतलब आधार कार्ड में मोबाइल नंबर रहना ज़रूरी है, तो वो भी करवा लें। तो मेरा सब चीज़ ठीक था, तो मेरा pm kisan का लगभग दो महीने के अंदर में दस हज़ार आ गया। मतलब जितने पीछे वाले लोग हैं जिनका <clears throat> कुछ भी नहीं मिला है, जिनका पहले से पैसा छूटा हुआ है, वो सबको पैसा मिल रहा है। अब अब जो पेमेंट होगा, अब जिनका जो कंटिन्यू है उनको अब मिलना स्टार्ट होगा, और साथ में जिनका चल रहा है <clears throat> अभी जो छूटा हुआ था उनको भी मिलना शुरू हो गया है और उनको भी मिलते रहे। तो इस प्रकार से आप चेक कर सकते हैं आसानी से। और आप इसका देख सकते हैं, इसका वेबसाइट पूरी तरीके से रीडिज़ाइन हो गया, <clears throat> इसमें जितना भी प्रॉब्लम था ठीक हो गया। आप यहाँ से न्यू रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं, यहाँ से चेक कर सकते हैं, यहाँ से अगर कुछ प्रॉब्लम है तो उसको अपडेट कर सकते हैं, यहाँ पे ऑनलाइन रिफंड चेक कर सकते हैं। चलिए ऑनलाइन रिफंड चेक करके आपको बताते हैं। जैसे मान के चलिए अभी हम पेड नहीं किए, यहाँ पे आपको करना है। के बाद थोड़ा सा आपको लगता है ये खुल नहीं रहा ढंग से।
ये वेबसाइट नहीं काम कर रहा है, नहीं खुल रहा है। तो अगर आप रिफ़ंड के लिए एलिजिबल है तो आपको यहाँ पे क्लिक करके और आपको रिफ़ंड करना है। तो इस तरह से वेबसाइट भी नहीं है और आपको मैंने बताया कि आप कैसे चेक कर सकते हैं और कैसे ठीक कर सकते हैं। बस अगर कोई स्टेट या डिस्ट्रिक्ट के द्वारा स्टॉप जैसे मैंने दूसरा मेंबर का दिखाया वैसा रहे तो आपको वेट करना पड़ेगा, ये ऑटोमेटिक ऊपर से ही ठीक होता है। या फिर यहाँ पे हेल्प हेल्प वाला सेक्शन है, यहाँ पे जाकर अपना मतलब जो भी क्वेरी है उसको सबमिट कर सकते हैं। और आपका दो चीज़ होना बहुत ज़रूरी है। पहला तो आपका पीएम मतलब pm kisan वाला वेबसाइट में ई के वाई सी होना ज़रूरी है, उसके बाद आधार कार्ड डीबीटी होना ज़रूरी है। ये दोनों ठीक है और ऊपर का सारा चीज़ ठीक है जो गवर्नमेंट के द्वारा या उनके एम्प्लॉय के द्वारा किया जाता है, तो आपको डेफिनेटली पैसा मिलेगा। और इनमें से कोई भी एक चीज़ गड़बड़ है तो आपको पैसा नहीं मिलेगा। तो इन चीज़ों का ध्यान रखें और आपको pm kisan का पैसा मिलेगा। आप देख सकते हैं ये जो मंथली इंस्टॉलमेंट है बारह बारह बारहवां वो सत्रह अक्टूबर को रिलीज हुआ है। तो जिनको जिनको भी मिलना होगा उनको उनको मिल चुका होगा। उसके लिए आप देख सकते हैं यहाँ भी लिखा है ई के वाई सी मैंडेटरी है, ठीक है। आप ओ टी पी बेस्ड कर सकते हैं और नियरेस्ट से मान के चलिए आपका ओ टी पी नहीं आता तो आप अपना सी एस सी सेंटर में जाके भी बायोमेट्रिक के वाई सी कर सकते हैं। तो वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। ऐसे ही इन्फॉर्मेटिव वीडियो देखने के लिए आप हमारे साथ जुड़े रह सकते हैं और अपना कोई भी प्रॉब्लम हो उसको ठीक कर सकते हैं घर बैठे। Thank you, have a nice day.